तो उस तरह के जनरेटर में हम लोग क्या करते हैं, जो फ्यूल डालते हैं तो फ्यूल बर्न होके वो बेसिकली क्या है, वो मैकेनिकल वर्क हो रहा होता है, कहीं ना कहीं मैकेनिकल वर्क करवाते हैं, तो जिससे वो एनर्जी प्रोड्यूस करता है। तो देखते हैं, आपको ये जब थ्योरी पढ़ाऊंगा तो ज़्यादा क्लियर होगा। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन में क्या हो गया आपका, it is a device which convert mechanical energy into electrical energy. Principle क्या हो गया, तो ये म्यूचुअल इंडक्टेंस है ना, अगर जिसने जिन्होंने हमारा पिछला दो वीडियो देखा हो, है ना, क्योंकि इस टॉपिक को समझने के लिए आपको फराडे लॉ पता होना चाहिए, ठीक है, Faraday law of EMF, mutual inductance, self inductance, जो पीछे के टॉपिक में कवर किया गया है, है ना, आप प्लेलिस्ट में भी लिंक है वहां से देख सकते हैं, तभी आपको AC generator बेहतर समझ आएगा। तो म्यूचुअल इंडक्टेंस, ठीक है, की प्रॉपर्टी पे बेस्ड है। कंस्ट्रक्शन, अब कंस्ट्रक्शन वाले पोर्शन पे आते हैं, तो इन दोनों में आप एक एक लाइन लिखेंगे। कंस्ट्रक्शन में बेसिकली देखिए क्या होता है, मैं दो कलर का मार्कर यूज कर लेता हूँ। कंस्ट्रक्शन में देखिए आपके पास दो मैग्नेटिक पोल्स होते हैं, है ना, एक नॉर्थ पोल हो जाएगा और एक साउथ पोल होगा, ठीक है। This is north pole and this is south pole. अब इसके अंदर अपन क्या करते हैं, एक कॉइल रखते हैं, है ना, जिसको आर्मेचर बोलते हैं। एक सॉफ्ट आयरन कोर पे कॉइल की वाइंडिंग हुई होती है। इसको मैं समझाता हूँ। बेसिकली ये कॉइल है, ठीक है, एक आर्मेचर है, ओवरऑल आर्मेचर है। इस पे क्या होता है ना, अगर आप थ्री डी में देखें तो इस तरह से आर्मेचर होता है रेक्टेंगुलर, और इस पे इस तरह से कॉइल की वाइंडिंग, कॉइल मतलब वायर की, ठीक है, एक सॉफ्ट आयरन कोर मतलब बेसिकली एक फ्रेम हो गया, ठीक है, सॉफ्ट आयरन कोर का। इसके ऊपर कॉइल की इस तरह से वाइंडिंग की जाती है, जो आपको यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है, तो कॉइल की वाइंडिंग इस तरीके से इस पे किया रहता है। तो ये इस पे कॉइल की वाइंडिंग रहता है। उसके बाद यहाँ पे दो रिंग होता है, जिसे स्लिप रिंग भी बोलते हैं, इन शॉर्ट आप रिंग भी बोल सकते हो। एक रिंग, रिंग वन, इसको आर वन बोलते हैं, एक और होगा जिसे रिंग टू कहेंगे, दिस is are to, ठीक है, ये दो रिंग हो गया। अब यही दोनों रिंग से बेसिकली आउटपुट लेते हैं, ठीक है, ये दोनों से आउटपुट, यहाँ पे आप बोल सकते हो कि this is our load resistance, यहाँ से आउटपुट लेते हैं। अब चलिए अब इसका फंक्शन देखते हैं कि ये कैसे वर्क करता है, काम कैसे करता है, ठीक। तो ये तो रहा कंस्ट्रक्शन का पार्ट आपका। कंस्ट्रक्शन फिर से समझिए क्या है, दो मैग्नेटिक पोल्स है, दोनों के बीच एक सॉफ्ट आयरन कोर का आर्मेचर है, जिसके ऊपर कॉइल की, है ना, वायर की, कॉइल का मतलब वायर हो गया, उसकी वाइंडिंग किया जाता है। उसके बाद उसको दो रिंग से कनेक्ट किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे आप कह सकते हो कि यहाँ पे एक हैंडल होता है, ठीक है, ये हैंडल, बाकी इसकी उतनी कोई ज़रूरत है नहीं वैसे, ये ये उतना मेन कंस्ट्रक्शन का पार्ट नहीं, वो हैंडल होता है ना जनरेटर में जिससे उसको रोटेट करवाते हैं, इनिशियल एक हम प्रोसेस करते हैं उसमें, तो वो जनरेटर, खैर इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आपका मेन पोर्शन ये रहा। अब हम लोग क्या जानते हैं कि यहाँ पे एक मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्टेड होता है, कहाँ, नॉर्थ से साउथ की तरफ में डायरेक्टेड। बता दूं, अगर इसके अंदर ऑब्वियस सी बात है आपको पता है कि दो मैग्नेटिक पोल्स हैं, तो यहाँ पे क्या है आपका, नॉर्थ से साउथ की तरफ मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्टेड है। It is directed from north to south direction. अब होता क्या है, यहां से जब हम एक मैकेनिकल वर्क करते हैं, मैकेनिकल वर्क वो कोई भी कर सकता है, है ना, किसी भी प्रोसीजर से, वो एनर्जी देने का तरीका बाद में हम लोग देखते हैं इसी क्लास में, किसी भी प्रोसेस से अपन इस कॉइल को ऐसे घुमा रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, इस कॉइल का मैं नाम दे देता हूँ, this is A, this is B, this is C and D. अब आप देखिए ये हो क्या रहा है, ये बेसिकली इस तरह से घूम रहा है। जब ये इस तरह से घूम रहा है तो हम लोग क्या जानते हैं, Faraday right hand rule. Faraday right hand rule के अकॉर्डिंग, ठीक है, this is motion, this is magnetic field and this is current. Basically हमें करना क्या है कि जब ये कॉइल इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड के अंदर घूम रहा है तो ऑब्वियस सी बात है ईएमएफ आएगा, ईएमएफ आएगा तो करंट आएगा, हम लोग पीछे देख चुके हैं। तो हमें करंट का डायरेक्शन पता लगाना है। तो करंट का डायरेक्शन कैसे पता लगेगा भाई, तो देखिए हमें फराडे राइट हैंड रूल क्या कहता है, दिस इज द मोशन, अगर थंब हमारा मोशन के डायरेक्शन में हो, motion of the coil, this is the magnetic field, then this finger will give the current. चलिए इसमें देखते हैं क्या है। तो this is magnetic field, okay, तो ये रहा मैग्नेटिक फील्ड। अब ध्यान से देखिए यहाँ पे ये तो मैग्नेटिक फील्ड रहा, this thumb is what, this thumb should be toward the direction of velocity of the ring, जो भी रिंग या कॉइल है, तो ये कॉइल हमारा ऐसे घूम रहा है, मतलब मोशन कहाँ हो रहा है, बाहर की तरफ, है ना, ऐसे घूम रहा है। तो बाहर की तरफ this is magnetic field, motion बाहर की तरफ हो रहा है। तो देखिए थंब डायरेक्शन ध्यान से समझो, तो हमारा करंट वाला फिंगर कहाँ जा रहा है, नीचे, यानी जब ये इधर की तरफ घूम रहा था उस समय इसमें करंट की डायरेक्शन क्या है, current is in downward direction, this is direction of current which is in downward direction, ठीक है, ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपका करंट रहा इस तरीके से, ठीक। तो कॉइल के अंदर इस तरह से इसमें करंट जाता है, फिर इससे होके फिर ऐसे, ठीक। तो जब हमारा ये बाहर की तरफ जा रहा था उस समय करंट का डायरेक्शन क्या था, A sorry B A D C, ये था करंट का डायरेक्शन। अब चलिए एक हाफ टर्न कंप्लीट होता है, ठीक, ये एक कंप्लीट टर्न आधा करता है, this is what half turn, है ना। अगर मेरा ये हाथ है तो ये है, मैं इसको ऐसे घुमा रहा हूं, this is what half rotation, है ना, हाफ रोटेशन, क्योंकि ये पूरा घूम के जब ऐसे होगा तो फुल रोटेशन होगा। तो हाफ रोटेशन के बाद ये ए बी इधर चला आएगा। देखो ध्यान से आप, आ, यहाँ पे मैं दूसरे कलर का यूज करता हूँ। अब ध्यान से देखो तो A B will become this toward A B और सी डी इधर आ गया, क्योंकि अब हाफ टर्न हो चुका है ना। देखो ध्यान से, अगर ये ऐसे है तो अब ये ऐसे हो चुका है हाफ टर्न, तो ए बी इस साइड आ चुका है और सी डी इस साइड आ चुका। अब फिर से राइट हैंड रूल लगाते हैं अगले हाफ रोटेशन के लिए। अब देखो ध्यान से, आप देखने थोड़ा ध्यान से देखने की कोशिश करना। एक मिनट में आपको एक थोड़ा कॉपी के सहारे से ज़्यादा बेहतर समझा पाऊंगा।
चलिए देखो, बेसिकली इसमें करंट का डायरेक्शन, आंसर तो सब लोग कर लेते हैं, करंट का डायरेक्शन का फील करना जरूरी है कि क्यों करंट का डायरेक्शन रिवर्स हो रहा है। तो ये है, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, ये, ये जो इंड है, ठीक है, suppose this is C D and this is A B. तो जब हमारा ए बी ऐसे आ रहा था, अब ये क्या हो गया, this is only half the rotation, half rotation, full rotation का मतलब क्या होता है, पूरा ऐसे हो जाना। तो ये अभी हाफ रोटेशन, यानी अब ये इधर आ गया, अब, अब ये किधर की ओर जाएगा, ऐसे आया, ऐसे आया, ऐसे आया, ऐसे आया। अब जरा देखो तो ए बी इंड यहाँ आ गया, अब ए बी इंड कहाँ जा रहा है, अंदर की तरफ, ए बी इंड इनवर्ड जा रहा है। फिर से right hand rule, Fleming's right hand rule क्या कहता है, एम मोशन बी आई, सीधा एम बी आई से याद रखो, motion magnetic field current, B for magnetic field, this is for current. अब की बार मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन तो वही रहेगा, बट हमने मैंने क्या बताया कि ये अब इनवर्ड जा रहा है, ये A B end half rotation के बाद इनवर्ड जा रहा है, तो हाफ रोटेशन के बाद मैं, मैं ये हो गया, ये मोशन वाला को इधर कर दूं, तो करंट का डायरेक्शन क्या हो गया, अपवर्ड। करंट का डायरेक्शन अब की बार क्या हो जाएगा, अपवर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो पिछली बार करंट का डायरेक्शन कैसे था, बी से ए फर्स्ट हाफ में, ठीक है, फर्स्ट हाफ में करंट का डायरेक्शन बी से ए था। उसके बाद सेकेंड हाफ में करंट का डायरेक्शन कहां से, ए से बी हो गया, है ना। तो अब अपन सेकेंड हाफ की बात करें तो सेकेंड हाफ में करंट की डायरेक्शन क्या हो गया, करंट का डायरेक्शन बी टू ए हो गया, सॉरी बी टू ए नहीं, ए टू बी, है ना, ए टू बी हो गया। This is why we called it alternating current या ऑल्टरनेटिंग AC generator, है ना, AC generator, alternating current generator. क्यों ऑल्टरनेटिंग करंट? क्योंकि हर एक हाफ अभी तक जो अपन पढ़ते आए हैं वो डायरेक्ट करंट था, डीसी करंट, ठीक है, जहां पे करंट का डायरेक्शन चेंज नहीं होता। But this is AC generator because यहाँ पे एक पीरियड ऑफ टाइम के बाद करंट का डायरेक्शन चेंज होता है। बेसिकली साइनसॉइडल होगा, अभी प्रूफ भी आएगा इसका क्यों साइनसॉइडल कर्व होता है, इस तरह का होगा, है ना। अगर एक हाफ में ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में है तो अगली हाफ में बैकवर्ड डायरेक्शन में होगा, मतलब करंट का डायरेक्शन रिवर्स होगा। तो इसलिए ये रीजन है कि इसे ऑल्टरनेटिंग करंट कहते हैं। अच्छा, अब आ जाओ काम की बात कि जब ये रोटेट करा, ठीक है, तो हमने करंट का डायरेक्शन तो देखा कि ईएमएफ इंड्यूस हुआ, उसके कारण करंट आया। ईएमएफ क्यों इंड्यूस हुआ भाई? तो ये जब चुपचाप पड़ा हुआ था तो जितना मैग्नेटिक फील्ड इससे होके गुजरना था गया। जैसे ही ये इसने इसके अंदर मोशन किया तो चूंकि इसके अंदर इसके मोशन के कारण क्या हो रहा है, चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड, और चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड का मतलब क्या हो गया, चेंज इन फ्लक्स। और जब भी फ्लक्स चेंज होगा एक ईएमएफ इंड्यूस होगा, ये हमें पता है। तो यहाँ पे करंट क्यों आया, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रोटेट किया, रोटेट करने के कारण फ्लक्स में चेंज आया, फ्लक्स में चेंज आने के कारण ईएमएफ आया, और ईएमएफ आया तो करंट आया, और करंट का डायरेक्शन एक हाफ, एक पीरियड ऑफ टाइम के बाद रिवर्स होता है, है ना। That's why we call it AC generator, alternating generator. तो इसने जो करंट प्रोड्यूस किया, अब ये दो रिंग लगा हुआ है, इस रिंग के सहारे बेसिकली रिंग ऐसे ऐसे रोटेट होता है, ठीक है, इस कॉइल के साथ अटैच होता है आर्मेचर के साथ, और ये ऐसे ऐसे घूमता है। तो इससे क्या होता है, बेसिकली हमारा आउटपुट आता है, है ना। दोनों एंड है, अब दोनों एंड से आप जो भी घर में जो भी कनेक्ट करना हो, जो भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज कनेक्ट करना हो, आप कनेक्ट करके इसका काम करते हैं। तो this is whole about theory, working and theory, ठीक है। डीसी करंट में बस ये होता कि अगर ये कंप्लीट घूमता जाता, ठीक, अब उतना तो आपका एनसीईआरटी में है नहीं। अग-, ऐसे क्या होता है ना कि ऐसे ट्वेल्थ के सिलेबस तक में इतना नहीं पूछता, बट आप जान लो कि अगर हमें इससे डीसी करंट चाहिए, हमें डीसी जनरेटर बनाना हो, तो उसमें जो रिंग है ना वो हाफ पोर्शन में कटा हुआ रहता है, स्प्लिटेड रिंग रहता है, स्प्लिट रिंग। तो कभी आ जाए इस तरह क्वेश्चन कि अगर हमको डीसी जनरेटर चाहिए तो उसमें क्या फर्क है, all construction are same, DC current में क्या होना चाहिए, डायरेक्शन रिवर्स नहीं होना चाहिए, तो ये जो करंट रिंग है वो हाफ रहता है। तो this is for only extra knowledge, बाकी ये पूरा कंस्ट्रक्शन थ्योरी और वर्किंग रहा। अब थोड़ा सा कुछ फॉर्मूले ड्राइव करने हैं, आप एक बार चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, नोट्स आप नीचे लिंक दिया है वहां से आप डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। चलिए, आई होप कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया। अब हम लोग इसमें थोड़ा सा कुछ फॉर्मूले हैं उसे ड्राइव करते हैं। वन और टू मार्क्स में भी आ सकते हैं ऐसे क्वेश्चन, ऐसा नहीं कि मैं फाइव मार्क्स के लिए बोल रहा हूँ तो फाइव मार्क्स में ही आएगा, but more important is for five marks, ठीक है। चलिए अब चलिए इसमें देखते हैं, अगर इस पे जो कॉइल है उसका area of cross section, A is area of cross section, N is, अब इस पे total number of turn, capital N is total number of turn and magnetic field is B. Notes में पूरा डिटेल में लिखा है, आप भी आंसर करेंगे तो पूरा लिखेंगे cross section area A, number of turn N, B magnetic field. बाकी ये आप समझ गए ए एन बी क्या है, आप पहले से पढ़ते आ रहे हैं चैप्टर में, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं हो। अगर मैं फ्लक्स की बात करूं, ठीक है, तो फ्लक्स की क्या करेंगे, फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स की बात करूं तो बी ए कॉस थीटा। अब कॉस थीटा क्या है, थीटा का मतलब क्या है भाई, तो थीटा में मतलब क्या हो गया, कॉइल और मैग्नेटिक फील्ड। ऑब्वियस सी बात है इसके अंदर ये कॉइल अगर रोटेट कर रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड के साथ एंगल बना रहा है, है ना। तो आप देखो ध्यान से, अगर ये मैग्नेटिक फील्ड है और ये कॉइल है, थोड़ा सा ऐसे एक व्यू बनाओ तो this is the theta which keeps on changing. तो एनसीईआरटी में इस तरह से बहुत सारा डायग्रामिक लाइन से एकदम ऐसे खूब सारा ऐसे ऐसे करके दे रखा है, उसका मतलब यही है। आप एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक अगर देखें तो उसका मतलब यही है कि वो दिखा रहा है कि थीटा एंगल आपका मैग्नेटिक फील्ड और कॉइल के बीच का एंगल है। तो B A cos theta, this is for what, one number of turn. अगर अपने पास एन नंबर ऑफ टर्न है तो flux is what, N B A cos theta. अब अपन जानते हैं EMF according to Faraday law, EMF equal to minus d phi B by D T.
अब हमें क्या करना है, इसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, है ना, डी बाई डी टी और फाइव बी के जगह N B A cos theta, ठीक। अच्छा, अब यहाँ E N B A constant है, अपन बाहर निकाल लेते हैं, N B A D by D T. अच्छा, कॉस थीटा के जगह, कॉस थीटा के जगह ध्यान से देखिए मैं क्या लिख सकता हूं, यहाँ सर्कुलर मोशन हो रहा है, बेसिकली इस तरह से सर्कुलर मोशन हो रहा है। सर्कुलर मोशन में theta is what, angular displacement, तो theta is equal to omega T, ये सर्कुलर मोशन से हमें पता है। जिस तरह से displacement equal to velocity into time होता है, उसी तरह angular displacement equal to angular velocity into time, ठीक है। तो थीटा के जगह अपन क्या रख दें, कॉस ओमेगा टी। अब देखिए, है ना, पहले तो लग रहा था कि थीटा और टी कैसे आपस में डिफ्रेंशिएट होगा, बट हमने थीटा को टी के टर्म में करा। अब आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो you will get minus N B A omega comes out, omega, और कॉस ओमेगा टी का माइनस साइन ओमेगा टी। तो the answer will be E M F equal to minus minus plus N B A omega sine omega T. अब देखिए ईएमएफ, जो ईएमएफ आया, वोल्टेज आया, वो किसका फंक्शन है, साइन का फंक्शन। इसीलिए ऑल्टरनेटिंग करंट का जो ऑल्टरनेटिंग करंट को साइनासॉइडल कर्व होता है, ठीक है, इस तरह से साइनासॉइडल कर्व होता है। बाकी हमारा जस्ट अगला चैप्टर ऑल्टरनेटिंग करंट है, उसमें बहुत डिटेल में हम लोग अल्टरनेटिंग करंट के बारे में समझेंगे। तो एक तरह से आप ये मान के चलो कि यहाँ से आपका चैप्टर नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट हो गया, क्योंकि यहीं से अपना अगला चैप्टर अपन जब स्टार्ट करेंगे तो ये सारी बातें फिर से वहाँ आएंगी। चलिए इसमें छोटी सी चीज़ें और है, उसे भी कर लेते हैं। कुछ काम का लगे तो आप स्क्रीनशॉट लेते रहना, अदरवाइज नोट्स में एवरीथिंग है, सब कुछ है। चलिए अब मैं बोलूं कि ये इक्वेशन अपनी मैक्सिमम वैल्यू कब देगा, जब साइन ओमेगा टी मैक्सिमम हो, तो साइन ओमेगा टी की equal to plus minus one, ठीक है। तो साइन ओमेगा टी की मैक्सिमम वैल्यू वन अगर हो जाए तो ये क्या हो जाएगा, E M F equal to N B A, तो E equal to N B A omega, this is what maximum E M F, है ना, मैक्सिमम ईएमएफ है, मैक्सिमम ईएमएफ, क्योंकि हमने इस, इस क्वांटिटी का मैक्सिमम वैल्यू के लिए हमें साइन ओमेगा टी की मैक्सिमम वैल्यू रखना होगा, तो हमने मैक्सिमम वैल्यू वन रखा तो E M F will become N B A omega. हम अब ये मैक्सिमम है तो इसे डोनेट करने का एक तरीका हमने अलग रखा, E naught. E naught means what, maximum, कहीं ई मैक्स भी लिखा रहता है, ई नॉट भी लिखा रहता है, तो this is maximum E M F. अब अपन इस इक्वेशन को फिर से लिखना चाहें तो जरा देखो आ, क्या लिख, कैसे लिख सकते हैं, E is equal to E naught Sine omega t. NBA omega is what? E naught, E naught sine omega t. तो ये ध्यान रखेगा, यहाँ ई क्या है? ईएमएफ है, क्यों? इंस्टेंटेनियस ईएमएफ है, और ये E naught is what? Peak EMF, ठीक है, ये पीक मतलब मैक्सिमम है ना, साइन ओमेगा टी। तो यहाँ से अपना अगला चैप्टर का बेस बन रहा है, ध्यान रखिएगा ये भी। तो ये जो हमारा AC generator है वो कितना ईएमएफ प्रोड्यूस करेगा? तो E naught sine omega T. अब इसे और फर्दर जैसे चाहो ब्रेक कर सकते, ओमेगा की वैल्यू होती है टू पाई एफ, ठीक है, फिर एफ इज व्हाट? फ्रीक्वेंसी। तो कभी आपसे फ्रीक्वेंसी पूछ दे तो यहाँ पे आप omega equal to E naught sine two pi F into T, इस तरह से आप कर सकते हैं ना, कभी जरूरत पड़े तो आप इसको यहाँ पे रिप्लेस करके कर लेना। तो this is all about AC generator. अब इसमें बहुत तरह के जनरेटर के टाइप होते हैं, है ना, हाँ, ये thermal generator, nuclear generator, hydro power plant में जो जनरेटर यूज होता है, जहाँ पे क्या होता है, डैम से पानी गिरता है, उसकी बहुत हाई पोटेंशियल के साथ एनर्जी के साथ वो फॉल करता है, तो उसकी एनर्जी का यूज करके हम बेसिकली उसका हैंडल रोटेट करवाते हैं। बेसिक पर्पस अपना क्या होता है, किसी भी जनरेटर के अंदर आपको इसको रोटेट कराना होता है। अब ये आप जैसे कराओ, इसके लिए आप डैम से गिरते हुए पानी का एनर्जी का यूज करो, जो हमारे घर में जनरली इलेक्ट्रिसिटी आते हैं। आज भी इंडिया हमारा कंट्री मैक्सिमम इलेक्ट्रिसिटी के लिए कोयले पे डिपेंड कर रहा है, है ना, कोयले पे डिपेंडेंट है, तो कोयला बर्न करके वहाँ से स्टीम जनरेट किया जाता है। तो वहाँ होता है न्यूक्लियर पावर प्लांट में न्यूक्लियर रिएक्शन करवा के होता है। तो डिफरेंट डिफरेंट जनरेटर होता है, सबका बेसिक पर्पस यही होता है। अब बदलता नाम अलग अलग इसलिए है क्योंकि आप उसको कैसे एनर्जी देके इसको रोटेट करवा रहे हो, समझ गए ना। तो आप इतना कर लेना, और लिखने का तरीका इसमें मैंने आपको बता ही रखा है कैसे है। And this is the mathematical evaluation, okay. तो नेक्स्ट वीडियो हमारा होगा एनसीईआरटी का डिस्कशन, तो आप पूरा चैप्टर का कर रखे हैं तो एक बार एनसीईआरटी अटेम्प्ट कर लीजिएगा, एडिशनल से पहले तक के सारे क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज बहुत दिनों के बाद वीडियो डालना फिर से शुरू कर रहा हूँ, और अब वीडियो आएगा आपका एटलीस्ट वीक में थ्री डे आपका ट्वेल्थ का वीडियो आएगा। और जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि इस सेशन में, सेशन से ख़त्म होने से पहले मैं ट्वेल्थ का पूरा सिलेबस कवर करने वाला हूँ। तो हमारा लगभग चैप्टर हो ही चुका था, सेवन पार्ट सेवन चलने चल रहा था हमारा electromagnetic induction का, जो पार्ट सिक्स तक हमने म्यूचुअल इंडक्टेंस देखा था। और इस चैप्टर में बस ये आखिरी टॉपिक थ्योरी के पोर्शन में बस रह गया, वो AC generator है। Again this is question is important for five marks. मैंने जो आपको पहले से ही, जो पहले से हमारा वीडियो कर रहे हैं उनको पता है कि मैंने चार पाँच टॉपिक बताया था जिसको जिसके क्वेश्चंस का आंसर करने का एक स्पेशल तरीका होता है, जिसमें इंट्रोडक्शन, प्रिंसिपल, कंस्ट्रक्शन, थ्योरी वगैरह लिखते हैं। तो ये उन्हीं में से एक और टॉपिक है। तो ऐसे चार से पांच टॉपिक है जिसको इस तरह से आंसर करते हैं, और जनरली फाइव मार्क्स में आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहता है। तो उन्हीं में से एक क्वेश्चन टॉपिक ये भी है, ठीक है। तो छोटा सा टॉपिक है, तो इसको कवर करते हैं, और इसके बाद हमारा बचेगा एक्सरसाइज, है ना, एनसीईआरटी का एक्सरसाइज, तो वो करेंगे। और उसके बाद फिर हमारा अल्टरनेटिंग करंट चैप्टर स्टार्ट होगा। तो एटलीस्ट वीक में थ्री डेज तो videos आपकी आएगी, इतना श्योर है। तो अब कंटिन्यू वीडियो आएगा, वीडियो में अब इतना लंबा ब्रेक नहीं होगा, ठीक है। चलिए तो अब हम लोग शुरू करते हैं AC generator. तो सबसे पहले जो इस ऐसे टॉपिक को अपन स्टार्ट कैसे करते हैं, इंट्रोडक्शन से, कि ये आखिर है क्या चीज़, है ना। ऐसे लिखते हैं इंट्रोडक्शन, है ना। उसके बाद मैंने आपको बताया इंट्रोडक्शन के बाद प्रिंसिपल, ठीक है, देन कंस्ट्रक्शन, ठीक है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ कंस्ट्रक्शन, वर्किंग प्लस थ्योरी। आप ये चाहे तो दोनों को अलग अलग भी लिख सकते हैं, दोनों को साथ साथ भी लिख सकते हैं। तो बेसिकली इतने पोर्शन में हमारा ये टॉपिक कवर होगा। तो इंट्रोडक्शन में सबसे पहले ये है कि AC generator है क्या चीज़, ये करता क्या है। तो AC generator के बारे में ध्यान रखिए कि it is it convert mechanical energy into electrical energy, समझ गए, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। अभी पूरा सीखेंगे हम लोग कैसे है। जैसे कि अब कैसे ये समझिए, जैसे आपका जो होता है ना मैरिज वगैरह में जो अलग से जनरेटर आता है, जो समारोह वगैरह होता है उसमें अलग से जनरेटर आता है, वो वही AC generator तो वही है बेसिकली, है ना। या हमारे घर में जो पावर हाउसेस से आते हैं वहाँ भी तो AC generator ही होता है। बट हर जगह पे क्या होता है, कहीं ना कहीं उसके अंदर हम क्या डालते हैं, फ्यूल, है ना, डीजल या पेट्रोल वगैरह जो भी है, जनरली डीजल डालते हैं उसमें। तो।